हेलो स्टूडेंट्स, आज हम धनतेरस पर निबंध सीखने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। धनतेरस पर 500 शब्द का निबंध। परिचय। धनतेरस एक हिंदू त्यौहार है जो दिवाली त्यौहार के पहले दिन को दर्शाता है। यह त्यौहार लोगों के जीवन में समृद्धि और स्वस्थ लाने के लिए मनाया जाता है, इसलिए इसे बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। धनतेरस कब मनाया जाता है? धनतेरस कैलेंडर के अनुसार यह कार्तिक माह में मनाया जाता है। बंगाली, मैथिली और नेपाली कैलेंडर के अनुसार यह साल का सातवां महीना होता है, जबकि तमिल कैलेंडर के अनुसार यह आठवां महीना है। धनतेरस को अंधेरे पक्ष के तेरहवें चंद्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसे कृष्ण पक्ष भी कहा जाता है। धनतेरस के अगले दिन छोटी दिवाली और उसके तीसरे दिन दिवाली मनाई जाती है। धनतेरस का महत्व। धनतेरस का महत्व बहुत मुख्य रूप से नई खरीदारी करने के लिए इसकी सुविधा में है। माना जाता है कि धनतेरस पर कोई भी खरीदारी समृद्धि लाने और धन का प्रतीक मानी जाती है। इस त्यौहार का धार्मिक महत्व है क्योंकि जो पूजा पाठ व अनुष्ठान किए जाते हैं वे हिंदू देवी और पौराणिक कथाओं से संबंधित है। नए व्यापारिक उपक्रम शुरू करने और नए निवेश करने के लिए भी यह एक शुभ समय माना जाता है। धार्मिक महत्व के अलावा इस त्यौहार का एक किफायती मूल्य भी है। बाजारों में कारोबार करने के लिए यह साल का चरम समय होता है। इस दौरान बाजार इतना सक्रिय हो जाता है कि वे दिवाली के दिन तक 24 घंटे और सात पहर खुले रहते हैं। सैकड़ों अरबों की राशि का लेन देन इस दिन दर्ज किया जाता है, जो वास्तव में देश की अर्थव्यवस्था के लिए भी एक अच्छा संकेत माना जाता है। त्यौहार की खरीदारी से अपनी क्षमता अनुसार हर क्षेत्र को लाभ मिलता है, चाहे वह छोटा असंगठित क्षेत्र जैसे सजावट के सामान हो, रोशनी के चीजें हो, बर्तन हो या ऑटोमोबाइल और गहने जैसे संगठित क्षेत्र हो। धनतेरस कैसे मनाया जाता है? धनतेरस दिवाली त्यौहार का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा माना गया है। यह पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। धनतेरस के दिन सोना, चांदी के आभूषण या स्टील के बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। इससे आने वाले वर्ष में परिवार में समृद्धि आने की उम्मीद रहती है। लोग अपने दिन की शुरुआत घर की सफाई और घर में पड़े किसी भी अनावश्यक वस्तु से छुटकारा पाने के लिए करते हैं। बाजार में बर्तन, गहने, इलेक्ट्रॉनिक सामान और अन्य सामानों की खरीदारी करने वाले लोगों की भीड़ रहती है। लोग अपने बजट के अनुसार खरीदारी करते हैं, लेकिन वे खाली हाथ घर नहीं जाते। यह व्यवसायियों के लिए वर्ष का सबसे अच्छा समय होता है और दुकानें आधी रात में भी अधिक वक्त तक खुली रहती हैं। धनतेरस पर वाहनों की बिक्री में रिकॉर्ड बढ़ोतरी देखी जाती है। दरअसल लोग अपने बाइक या कार की डिलीवरी लेने के लिए धनतेरस के दिन का विशेष रूप से इंतजार करते हैं। चूँकि यह त्यौहार समृद्धि का उत्सव है, इसलिए यह धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी की पूजा को भी महत्व देता है। पूजा पाठ व अनुष्ठान ज़्यादातर शाम को घर के पूजा स्थल पर ही किया जाता है। कुछ लोग पारंपरिक रूप से चिकित्सक और स्वास्थ्य के हिंदू देवता धन्वंतरी की भी पूजा करते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह परिवार को अच्छे स्वास्थ्य और समृद्धि के साथ शुभकामनाएँ देता है। निष्कर्ष, धनतेरस एक हिंदू प्रमुख त्यौहार है और पूरे दीपावली के समारोह में बहुत महत्व रखता है। दीपावली का मुख्य त्यौहार धनतेरस के बिना अधूरा है। यह भारत के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक के लिए एक समृद्ध और खुशी की शुरुआत का प्रतीक माना जाता है। धनतेरस मानने सॉरी मनाने की रस्म अलग अलग राज्यों में भिन्न हो सकती है, लेकिन इसके मूल में समृद्धि और स्वास्थ्य का ही उत्सव होता है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।